नमस्कार जैशीरांग अगर आप उत्तर परदेश से हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर है योगी सरकार की तरफ से एक नई नियूज आई है जो लोग भी किसी भी तरह की रिसर्च करते हैं डिस्कवरी करते हैं या फिर उनको रिसर्च करने के लिए घूमने का शौक है अगर आप रिसर्च करेंगे तो घूमना तो पड़ेगा ब्रहमन करना पड़ेगा तो ऐसे लोगों के लिए सरकार एक अपनी नई योजना लाई है इस योजना के तहत आपको रिसर्च करने के लिए डिस्कवरी करने के लिए सोथ करने के लिए घूमने के लिए 40,000 रुप अलाकी न्यूज है और इस न्यूज की ये न्यूज अपडेट हुई है 28 अगस्त 2024 को दो वज़कर 44 मिनट पर रुपी न्यूज सोधार्थियों पो छेतर भ्रम्मन के लिए 40,000 रुपे परती महा देगी योगी सरकार 31 अगस्त तक करें आवेदन तो दोस्तो आज 30 अगस्त और 31 अगस्त इसकी लाश डेट है तो ये सारी न्यूज आप पड़ सकते हैं आवेदन के लिए मान्याता प्राप्त संस्थानों या बिश्व द्यालों से नियून तम 60 परतीशा तंकों के साथ सनातक वे कुछ सेक्षन की योगता होनी चाहिए तो दोस्तो ये पूरी न्यूज है आप पड़ सकते हैं विस्तार से मुख्य मंत्री टूरिजम फैलोशिप कारेकरम के लिए आवेधन की अंतिम थिती 50 सगष्थ है इसके लिए 40,000 रुपे तक इसके लिए 40,000 तक की उम्रबाले सनातक आवेधन कर सकते हैं इसमें उमर है दोस्तों 40 साल तक की उमरबाले सनातन जिनोंने ग्रेज़ीशन कर रखा है वह अपना फॉर्म भर सकते हैं सोदार्थियों को पारीश शर्मिक वैच हित्तर ब्रहमन के लिए परती माहर महीने 40,000 रुपे दिये जाएंगे इसके माध्यम से परेटन को बढ़ावा देने में सहयोग मिलेगा वहीं लुबाओं को रोजगार के अफसर भी मिलेंगे ये सरकार की मतलब इस स्कीम के इस योजना के तहर सरकार का लक्ष है तो आप इस पूरी न्यूज को विस्तार से पढ़ सकते हैं ये अमर उजाला पे न्यूज है तो आपको अगर आप भी सोद करता हैं रिसर्च करते हैं या घूमने फिरने का शौक है तो आपको 40,000 रुपे परती महा मिलेंगे आप ये पूरी न्यूज पर सकते हैं इस परने के बाद अपने दोस्तों को रिस्तेदारों को जो भी इस में लावारती हो सकता है उसको भेज सकते हैं और इस योजना का योपी सरकार की योजना का लाव उठा सकते हैं